जय हिंद दोस्तों। आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे मैट्रिक यानी कि class 10th का जो English का passage पूछा जाता है 14 नंबर का। अगर आप लोग को नहीं पता है तो जान लीजिए, passage 14 नंबर का पूछा जाता है, यानी कि टोटल 4 passage रहेगा, उसमें से आपको 2 passage बनाना है और प्रत्येक passage के लिए 7 नंबर दिया जाएगा, यानी 2 passage बनाते हैं तो 14 नंबर। और passage बनाना है दोस्तों, इस बार passage छोड़ के नहीं आना है, क्योंकि आज जो है हम वही आप लोगों को बताएंगे कि passage जो लिखने का सही तरीका है वो क्या है और आप लोगों को कैसे लिखना है, ठीक है। तो दोस्तों आज जो है अगर आप लोग passage बनाने का तरीका समझ जाते हैं तो एग्जामिनर एक भी नंबर नहीं काटेगा, क्योंकि आप लोग English से डरते होंगे कि English में passage कैसे लिखा जाता है। बिल्कुल आसान तरीका है भैया, 14 नंबर रखा हुआ है, आप लेने के लिए तैयार हो जाइए। आज के वीडियो में अगर ये वीडियो जो है ये सारा जो हम बतलाएंगे आज, अगर ये देख लेते हैं, समझ जाते हैं, तो जिंदगी में आप लोगों को दोबारा देखने का मौका नहीं मिलेगा, आप लोग कभी नहीं देखिएगा, क्योंकि ऐसा हम तरीका समझाएंगे, ठीक है। ये जो 4 क्वेश्चन नीचे दिया गया है, इसका आंसर ऊपर दिया गया है, आप लोगों को इसमें से लिखना है। कैसे लिखना है इसके बारे में हम आपको बताएंगे। देखिए सबसे पहले हम दो बातें कहेंगे, अगर पढ़ने के लिए आता हो जिनको और नहीं आता हो वो जरूर देखिएगा, दोनों के लिए सेम चीज है। अगर जिनको पढ़ने के लिए आता है तो वो जो है छात्र एक बार इनको पढ़ लें, और जिनको नहीं आता है बिल्कुल रुकिएगा, उनके लिए भी, उनके लिए भी सारा समस्या का हल लेकर आए हैं, घबराना नहीं है। देखिए ऊपर जो लिखा गया है, read the following passage carefully and answer the question that follow, यानी कि इसको पढ़ना है और इसमें से आंसर लिखना है, ठीक है। अब देखिए अगर पढ़ने के लिए आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो भी ठीक है। अगर पढ़ने के लिए आता है तो पढ़ लीजिए भैया, हर्ज क्या है इसमें। देखिए earlier lamps light and candles were seen the every house, but with progress of technology even small children are seen playing and experimenting with laptops, mobile and many more equipment. Nowadays, <coughs> nowadays children are see, seen clicking photos at the time when prayers are going on. It is, it is obvious that handling these modern get, gadgets most, most of the time can have worse effect on health. Addition to it can make on physically, physically handicapped and mentally absent minded. देखिए आपने इसको पढ़ लिया, इसको केवल पढ़ना था, ठीक है। अब देखिए आंसर कैसे निकलेगा भैया, रुकिए रुकिए रुकिए, जाना नहीं है, आप लोग जा कहां रहे हैं, अब तो खेल शुरू हुआ है। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है, हमने इससे पहले भी एक आपको passage बना के बताया था, ये हमारा दूसरा passage का वीडियो होगा और उम्मीद करेंगे ये दो वीडियो में आप लोग समझ जाएंगे। What could be found in every household earlier, बस आपने ये पढ़ा, हो सकता है आपको English पढ़ने के लिए नहीं आता हो, तो भैया क्यों घबरा रहे हैं, केवल इसमें वो पॉइंट खोजिए जो ऊपर मिले। इसमें मिलना क्या है, अर्लियर। अब देखिए इसमें मेन पॉइंट क्या है, अर्लियर। अब ऊपर खोजिए अर्लियर कहाँ है, अर्लियर यहां पर है। Earlier lamps light and candles we seen at every house. क्या बात है, यहां तक लिख दीजिए भैया, यहां तक लिख दीजिए। अगर यहां से यहां तक लिख देते हैं, ठीक है, तो इसमें एक नंबर आपका हो गया, इसमें एक नंबर हो गया। कैसे हुआ देख लिए हैं, केवल एक पॉइंट से ही हमने आंसर को लिख दिया, ठीक है। आइए आइए आगे समझते हैं। अगला क्वेश्चन है, what is the new generation addicted to. अब देखिए इसमें पॉइंट क्या है, इसमें पॉइंट हमारा है, सबसे जो छोटा पॉइंट है वो क्या है, यहां पर देखिए, what is the new generation educated to. Educated जो लिखा हुआ है ना, यही हमारा क्या है, मेन पॉइंट है, ठीक है। और इस मेन पॉइंट के जरिए हम आपको आज बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले ऊपर में देखिए, ये इसमें एडिकेटेड देखिए कि ऊपर में कहीं लिखा हुआ है, अगर लिखा हुआ है तो आप वहां से लिखिए, ठीक है। इसमें तो लिखना है कि new generation progress of technology small children. देखिए इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, केवल आप यहां से लिखिए, इवन यहां से लिखा है, even small children are seen playing and experimenting with laptops, mobile and many more equipment, ठीक है। आप यहां तक लिख देते हैं, आप अगर यहां तक लिख देते हैं तो आपका दो नंबर कंप्लीट हो गया। आपने सोचा होगा कि इनमें तो एडिकेटेड नहीं मिला, एडिकेटेड नहीं मिला, जनरेशन, अब जनरेशन मिला तो जनरेशन भी देखिए नहीं मिला, तो आपको देखिए कंप्लीट ऊपर से कुछ पॉइंट जो है आपको पहले चुनना होगा, उसके अनुसार लिखना है। तो आप अगर इवन स्मॉल से लिखते हैं तो यहां से अगर यहां तक लिखेंगे तो आपको दो नंबर मिल जाएगा, ठीक है। फिर देखिए अगला क्वेश्चन है, what will happen if gadgets are use to a long time. देखिए कितना आसान है, तीन नंबर का जो क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, इसमें देखिए पॉइंट क्या है, गेट गेट्स, तो गेट गेट्स खोजिए कहां पर है, यहां पर है, गेट गेट्स मिल गया। अब यहां से लिखना है, it is obvious that handling this modern gadgets most of most of the time can have worse effect on health. अगर यहां तक लिख देते हैं, it is से लेकर यहां तक आपको इसमें मिला गेट्स गेट्स, यहां तक लिख दीजिए, आपका इसमें भी दो नंबर मिल गया, इसमें भी दो नंबर मिल गया, ठीक है, यानी कि पांच नंबर हो गया। फिर देखिए आगे पढ़ना क्या है, what will be the impact of the education. अब एजुकेशन खोजना है, एजुकेशन कहाँ है, तो एजुकेशन आपको नीचे मिल जाएगा कहीं पर, ठीक है। एजुकेशन देखिए यहां पर है, education to it can make one physically Handicapped and mentally absent minded, अगर यहां तक लिख देते हैं 4 नंबर का आंसर, बिल्कुल आपको 2 नंबर यहां से मिल जाएगा। अब आप हमको बताइए कि आप लोगों को कहां पर परेशानी है। उम्मीद करेंगे कि कहीं पर भी परेशानी नहीं हुआ होगा। passage इतना आसान होता है, केवल आपको चुनना है और इसका आंसर देना है। तो उम्मीद करेंगे ये सारा passage जो है समझ में आ गया होगा। अगर नहीं समझ में आया है और चाहते हैं कि सर एक और वीडियो चाहिए, इससे भी शानदार वीडियो, कमेंट करिएगा, इससे भी शानदार वीडियो लेकर आएंगे, ठीक है। लेकिन उम्मीद यही रहेगा कि आप लोग समझ गए होंगे कि जो passage है कैसे बनाया जाता है। तो इस बार भैया 14 नंबर नहीं छोड़ना है और English का डर जो है खत्म होगा। यही सब नंबर आपको जो है आराम से अच्छा नंबर दिलाएगा, ठीक है। तो हम उम्मीद करेंगे ये तो समझ में आ ही गया होगा। और बता दें कि चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरे चैनल के द्वारा सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर बोर्ड एग्जाम के लिए कराया जाता है। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे आपके पास वीडियो पहुंच जाएगा। तो जल्दी से देखिए नहीं, सोचिए नहीं, समय कम है, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो आप लोगों के पास पहुंचता रहेगा। तो मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।